नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Jharkhand education में आपका स्वागत है। क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस, हम लोग क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे। वर्ष 2019 में कंप्यूटर साइंस का जो एग्जाम हुआ था, जो क्वेश्चन पेपर आया था, उस क्वेश्चन पेपर का हम लोग कंप्लीट एनालिसिस करेंगे और इस आधार पर हम लोग जानेंगे कि 2019 का ब्लू प्रिंट क्या था। हमने ऑलरेडी 2020 के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस किया है, इसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के देख सकते हैं। और आज हम लोग करने वाले हैं 2019 के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा सबसे पहला चैप्टर है overview of C plus plus. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है सी प्लस प्लस यूनिट का, ठीक है। और इससे बहुत सारा क्वेश्चंस पूछा जाता है, वो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, 2019 में वन मार्क्स, यहाँ पर वन मार्क्स का मतलब हमारा एमसीक्यू से है, ठीक है। तो हमारा जो overview of C plus plus से इस चैप्टर से अकेले एट मार्क्स का एमसीक्यू आया था, यानी टोटल आठ एमसीक्यू आया था अकेले। देख करके तो ऐसा लग रहा है कि पूरे सी प्लस प्लस यूनिट में से जो है लगभग सारा का सारा जो है एमसीक्यू इस अकेले इस चैप्टर से पूछ दिया गया था। इसलिए मैं बार-बार हमेशा बताया हूं कि overview of C plus plus इस चैप्टर को आप पूरा डिटेल से पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, ठीक है, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन इस चैप्टर से आपको देखने को मिलता है। तो हम लोग यहाँ पर बात करें तो आठ एमसीक्यू पूछा था overview of C plus plus से, फिर टू मार्क्स का दो क्वेश्चन, ठीक है, टू मार्क्स का दो क्वेश्चन, ठीक है, हो गया कितना, सिक्स मार्क्स। उसके बाद थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन, ठीक है, तो कितना हो गया, थ्री मार्क्स। तो अगर आप यहाँ पर देखें तो overview of C plus plus से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आया, आठ और छह, ठीक है, आठ छह चौदह, चौदह और तीन सत्रह, ठीक है, सत्रह मार्क्स का क्वेश्चन जो है वो आपका आया था अकेले इस चैप्टर से। यानी अगर हम सी प्लस प्लस यूनिट के बारे में बात करें तो सी प्लस प्लस यूनिट में बहुत सारे चैप्टर्स हैं और उन सारे चैप्टर्स में से अकेला जो है सत्रह मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो overview of C plus plus इस चैप्टर से आया था। अब बढ़ते हैं हम लोग सी प्लस प्लस यूनिट के दूसरे चैप्टर जिसका नाम है उप्स, यानी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। इससे कोई एमसीक्यू नहीं, इससे कोई दो मार्क्स वाला क्वेश्चन नहीं, बस तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन, ठीक है, तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन यानी कि थ्री मार्क्स। तो यहाँ पर थ्री मार्क्स लिख लीजिए। आगे चलते हैं function overloading. Function overloading chapter से जो है एक क्वेश्चन जो है रहा वो तीन मार्क्स का रहा। और इसके बारे में बेसिकली ये कहना चाहूंगा कि फंक्शन ओवरलोडिंग चैप्टर के अंदर मैंने तो इसे लिख दिया, लेकिन जो क्वेश्चन था वो ऑपरेटर ओवरलोडिंग से था और ऑपरेटर ओवरलोडिंग जो है वो आपके बुक में नहीं है। इसे मैं ये मान करके चल रहा था कि ये जो है थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चंस पूछ दिया था, ठीक है। ऑपरेटर ओवरलोडिंग, फंक्शन ओवरलोडिंग नहीं, आपका एग्जाम में क्वेश्चन आया था ऑपरेटर ओवरलोडिंग, ठीक है। तो ऑपरेटर ओवरलोडिंग आपके सिलेबस में नहीं पढ़ना था, लेकिन तब भी ये क्वेश्चंस पूछ दिया था, इसलिए मैंने कह रहा है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये आउट ऑफ सिलेबस था। तो खैर इसको मैंने फंक्शन ओवरलोडिंग चैप्टर में डाल दिया है कि हाँ इससे जो है थ्री मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया।
आगे चले, क्लास एंड ऑब्जेक्ट। देखिए क्लास एंड ऑब्जेक्ट से कोई भी क्वेश्चन नहीं, ठीक है। क्लास एंड ऑब्जेक्ट से अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो क्लास एंड ऑब्जेक्ट से कोई भी क्वेश्चन नहीं, ना तो वन मार्क्स, ना तो टू मार्क्स, ना तो थ्री मार्क्स, ना तो फोर मार्क्स का, ठीक है, कोई क्वेश्चन नहीं। कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर, ठीक है, तो कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर से एक एमसीक्यू था, इसके अलावा दो क्वेश्चन था तीन मार्क्स वाला, यानी छह नंबर का, तो छह और एक कितना हो गया, सात हो गया। इनहेरिटेंस से कोई क्वेश्चन नहीं, ठीक है, इनहेरिटेंस से कोई क्वेश्चन नहीं, जीरो मार्क्स। पॉइंटर से कोई क्वेश्चन नहीं। तो यही एक खराबी देखने को मिलता है झारखण्ड बोर्ड में कि कभी-कभी किसी चैप्टर से किसी साल में सवाल पूछता है, किसी साल जो है किसी चैप्टर से कोई भी सवाल नहीं पूछता। जबकि देखिए क्लास एंड ऑब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, ये मैं हमेशा बताते आया हूँ, ठीक है, तो इससे क्वेश्चंस तो है वो तो पूछा जाना चाहिए था, नहीं पूछा। इनहेरिटेंस एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए था, लेकिन नहीं पूछा, ठीक है। तो इनका जो है ब्लू प्रिंट क्या बनाया जाए, ये लोग तो हमेशा कुछ ना कुछ चेंज करते रहते हैं। बस मैं आप लोगों के पेपर का एनालिसिस कर देता हूँ कि हाँ किस साल किस चैप्टर से कितना मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अच्छा ऐड कर लेते हैं पहले। सत्रह और तीन जो हो गया बीस, बीस और तीन कितना हो गया तेईस, तेईस और सात कितना हो गया तीस, ठीक है, यानी कि चैप्टर नंबर वन से लेकर सेवन, इससे कितना थर्टी मार्क्स। और ये जितना भी चैप्टर है ना, ये किस यूनिट से है, ये सारे चैप्टर जो है वो सी प्लस प्लस यूनिट से है। और जैसा कि आप जानते हैं सी प्लस प्लस यूनिट से जो है टोटल थर्टी मार्क्स का क्वेश्चन आता है, ठीक है। सी प्लस प्लस यूनिट से ये चैप्टर नंबर वन से लेकर सेवन, ठीक है, सेवन और एक चैप्टर, एक चैप्टर और भी है चैप्टर नंबर एट, वो है ना वन से लेकर के एट जो है वो सी प्लस प्लस यूनिट है। और सी प्लस प्लस यूनिट से थर्टी मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हो थर्टी मार्क्स का क्वेश्चन पूछा भी गया। आगे बढ़ते हैं, फाइल हैंडलिंग ये भी आपका सी प्लस प्लस यूनिट से है, लेकिन देखिए अगेन दो हज़ार बीस में तो कम से कम एक एमसीक्यू पूछा गया था, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में देखिए कोई भी क्वेश्चन ना पूछ नहीं पूछा गया, ना तो वन मार्क्स, ना तो टू मार्क्स, ना तो थ्री मार्क्स, ना तो फोर मार्क्स, ठीक है, तो जीरो यहाँ पर कर लीजिए। अब आते हैं हम लोग यहाँ पर चैप्टर नंबर नाइन एरे, जो कि आपका किस यूनिट से संबंधित है, ये आपका जो जो यूनिट है वो है आपका डेटा स्ट्रक्चर, ठीक है, डेटा स्ट्रक्चर इस यूनिट से संबंधित है आपका, ठीक है। इसमें क्या तीन एमसीक्यू पूछा था, ठीक है, इकलौता एरे चैप्टर से तीन एमसीक्यू और एक थ्री मार्क्स का क्वेश्चन, ठीक है, एक थ्री मार्क्स का क्वेश्चन। तो यहाँ पर देख लीजिए थ्री और थ्री कितना सिक्स, एरे से सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन पूछा। अगला जो हमारा चैप्टर है स्टैक क्यू लिंक लिस्ट, ये भी जो है ना, ये भी जो है आपका डेटा स्ट्रक्चर यूनिट का चैप्टर है, ठीक है। तो स्टैक क्यू लिंक लिस्ट में देखिए कोई एमसीक्यू नहीं, दो मार्क्स वाला दो क्वेश्चन यानी टोटल फोर मार्क्स, और थ्री मार्क्स का भी दो क्वेश्चन यानी कि छह, तो देखिए छह और चार कितना हो गया, दस हो गया। और जैसा कि आपको पहले भी बताया था मैंने, है ना, कि जो ये जो डेटा स्ट्रक्चर यूनिट है ये सिक्सटीन मार्क्स का जो है से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए यहाँ पर जो है छह मार्क्स का एरे और दस मार्क्स का स्टैक क्यू लिंक लिस्ट से क्वेश्चन पूछा गया। तो किसी साल क्या होता है, एरे से ज्यादा क्वेश्चन पूछ देता है और किसी साल जो है स्टैक क्यू और लिंक लिस्ट से ज्यादा क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पर ख्याल रखना है, ठीक है। टोटल हो गया हम लोग का यहाँ पर जो है छह मार्क्स का एरे और टेन मार्क्स का स्टैक क्यू और लिंक लिस्ट। आगे चलते हैं, अगला हमारा जो चैप्टर है उसका नाम है डेटाबेस कंसेप्ट। डेटाबेस कंसेप्ट से क्या हुआ था, दो मार्क्स का दो क्वेश्चन, ठीक है, यानी फोर मार्क्स, ठीक है, फोर मार्क्स। फिर अगला चैप्टर हमारा एसक्यूएल था। एसक्यूएल में देखिए क्या किया, एसक्यूएल में सीधे आपका एक क्वेश्चन फोर मार्क्स वाला, और ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन है कि कोई टेबल दे दिया जाता है और उसके लिए आपको क्वेरी लिखना पड़ता है, यानी आपको उसके लिए कमांड लिखना पड़ता है, ठीक है। तो चार मार्क्स का आपका एसक्यूएल, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखें कि कोई एमसीक्यू नहीं है तो एमसीक्यू का वही हाल है कि किसी साल एमसीक्यू इससे पूछता है, किसी साल जो है एमसीक्यू बजाय जो है वो आपसे पूछ लेता है कोई शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, ठीक है। और इतना जान लीजिए कि ये जो दोनों चैप्टर है, है ना, चैप्टर नंबर 11 और 12 यानी डेटाबेस कंसेप्ट और एसक्यूएल, ये किस यूनिट से है, ये डेटाबेस यूनिट से है, ठीक है। कौन से यूनिट से है, डेटाबेस यूनिट से, और डेटाबेस यूनिट से एट मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। और यहाँ पर देखिए four plus four eight marks का क्वेश्चन पूछा भी गया। अगला जो हमारा चैप्टर है उसका नाम है बुलियन अलजेब्रा, जो कि बुलियन अलजेब्रा यूनिट का ही चैप्टर है, ठीक है। इसमें दो एमसीक्यू पूछा गया था, एक पूछा गया था क्वेश्चन टू मार्क्स वाला, ठीक है, और यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था फोर मार्क्स वाला, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फोर और टू जो है आपका सिक्स, सिक्स और टू एट, तो बुलियन अलजेब्रा भी आठ मार्क्स का पूछा गया और बुलियन अलजेब्रा आठ मार्क्स का पूछा भी जाता है, ठीक है। आ, आपके सिलेबस में बताया भी गया है कि आठ मार्क्स का जो है बुलियन अलजेब्रा क्वेश्चन पूछा जाता है। लेकिन अगर आप देखेंगे तो 2000 जो आपका 20 था, ये 2019 के बारे में बता रहे हैं आप लोगों को, 2020 में जो है बुलियन अलजेब्रा से 11 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था। तो अगेन वहां पर रूल को वैलिड किया, आठ नंबर का पूछा जानी चाहिए, आठ नंबर का पूछा जाना चाहिए था, लेकिन 11 मार्क्स का पूछा था 2020 में। आगे चलते हैं, अगला जो हमारा चैप्टर का नाम है डेटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग। इसमें दो एमसीक्यू, एक टू मार्क्स का क्वेश्चन और एक जो है फोर मार्क्स का क्वेश्चन। तो यहाँ पर अगेन फोर टू सिक्स और टू कितना एट, और ऐसे भी जो डेटा कम्युनिकेशन और नेटवर्किंग है ये भी इसके, इसका भी जो है एट मार्क्स का क्वेश्चन अमूमन पूछा जाता है और एट मार्क्स का क्वेश्चन अमूमन यहाँ पर पूछा जाता है और यहाँ पर पूछा भी गया, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर ऐड कर लें तो पिछला जो हमारा स्लाइड था, इस स्लाइड में देखिए हमने टोटल कितना बताया था कि टोटल जो है इनको जोड़ करके कितना आया था, टोटल जोड़ करके आपका आया था फोर्टी, ठीक है, सॉरी फोर्टी नहीं थर्टी आया था, ठीक है। अगला यहाँ पर जोड़ लेते हैं हम लोग यहाँ पर छह और दस सोलह, सोलह और चार बीस, ठीक है, बीस और चार चौबीस, चौबीस और आठ, ठीक है, चौबीस और आठ बत्तीस, और बत्तीस और आठ कितना हो गया, चालीस हो गया, ठीक है। तो चालीस इस, आ, इस चैप्टर नंबर एट से फोर्टीन यानी चालीस और उधर जो है तीस, तो चालीस और तीस कितना हो गया, चालीस और तीस जो है वो सत्तर हो गया। तो इस प्रकार से जो है सेवेंटी मार्क्स का क्वेश्चन जो है आपका पूछा गया था। अब हम लोग एक चीज और देख लेते हैं यहाँ पर, वो ये कि कोडिंग से कितना क्वेश्चंस पूछा गया था। 2020 में कम क्वेश्चंस पूछा गया था कोडिंग से रिलेटेड, लेकिन 2019 में कोडिंग से रिलेटेड ज्यादा क्वेश्चंस पूछा गया था। क्या क्या था देख लीजिए। सबसे पहले 3 अंक का, ठीक है, 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन पूछा गया था और वो क्वेश्चन क्या था, आपको प्रोग्राम कोड दिया गया था, उसका आपको क्या बताना था, आपको उसका आउटपुट बताना था, ठीक है। तो 3 नंबर। इधर आ जाते हैं आगे, 3 अंक का एक क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें आपको प्रोग्राम कोड लिखना था, ठीक है, आपको प्रोग्राम कोड लिखना था, पिछला में आउटपुट बताना था, प्रोग्राम कोड लिखना था, ये भी तीन मा-, तीन अंक का। फिर 2 अंक का 2 प्रश्न पूछा गया था, 2 अंक का दो, दो क्वेश्चन, यानी 2 गुना 2 यानी कि 4 मार्क्स का। क्या था वो, था एल्गोरिदम लिखना, ठीक है, एल्गोरिदम लिखना, ठीक। उसके बाद 3 अंक का एक क्वेश्चन और था, इसमें भी हम लोग को एल्गोरिदम लिखना था, लेकिन वो 3 अंक का था। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो 3 एल्गोरिदम, ठीक है, 3 एल्गोरिदम जो है वो आपके एग्जाम में पूछा गया था। एल्गोरिदम कौन से चैप्टर से होता है, ठीक है, ये 2 चैप्टर से होता है। एक चैप्टर आपका यहाँ पर एरे है और दूसरा जो चैप्टर है हम लोग का, ठीक है, दूसरा चैप्टर है हमारा स्टैक, क्यू और लिंक लिस्ट, ठीक है, स्टैक है, क्यू है और आपका लिंक्ड लिस्ट है, ठीक है। और अगर आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि ये जो एल्गोरिदम पूछा जाता है वो पूछा जाता है आपका डेटा स्ट्रक्चर यूनिट से, ठीक है, किस चा-, किस यूनिट से, डेटा स्ट्रक्चर यूनिट से। तो डेटा स्ट्रक्चर यूनिट से देखिए कितना, 4 और 3 7, 7 नंबर का न है, 7 नंबर का 3 एल्गोरिदम पूछा गया था, ठीक है, 7 मार्क्स का 3 क्वेश्चंस पूछा गया था। तो टोटल अगर हम लोग कोडिंग देख लीजिए कितने मार्क्स का पूछा गया, 3 3 6 6 और 4 10 और 3 13, यानी कि कोडिंग से कितना क्वेश्चन, 13 मार्क्स का, ठीक है, 13 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था कोडिंग से। तो 2019 में कोडिंग थोड़ा सा ज्यादा पूछा गया था, जबकि 2020 में जो है कोडिंग थोड़ा कम पूछा गया था। तो ये था आप लोगों का, अ, 2019 के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस। इससे आपको समझ में आ जाएगा कि कौन-कौन सा चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चंस पूछा गया था और कौन से चैप्टर का तैयारी आपको, अ, करना चाहिए, ठीक है। तो ये था 2019 के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।